तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो दोस्तों, क्या आप भी अपना Video ka background colour को कुछ इस तरीके से चेंज करना चाहते हैं, वो भी kinemaster से, तो ये Video आप ही के लिए है। क्योंकि दोस्तों आज मैं आपको इस Video में बताने वाला हूँ कि आप अपना Video ka background colour को कुछ इस तरीके से चेंज कैसे कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के Video में आगे बढ़ते हैं।
तो दोस्तों इसके लिए सिंपल से आपको अपना kinemaster ऐप को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपल से यहाँ पर क्रिएट न्यू के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना Video का साइज सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं यहाँ पर यूट्यूब Video का साइज सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद सिंपल से आपको यहाँ पर नेक्स्ट के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपल से यहाँ पर मीडिया के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके गैलरी के जितने भी फ़ोटो और Video हैं यहाँ पर आ जाएंगे। तो आप जिस भी Video ka background colour को चेंज करना चाहते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ पर उस Video को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इस वाले Video को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों सबसे पहले मैं इस Video का स्टार्टिंग का पार्ट को थोड़ा सा कट कर देता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर इस Video में क्लिक करके यहाँ पर एक कैंची का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर मैं इस Video का स्टार्टिंग का पार्ट को थोड़ा सा कट कर देता हूँ। कट करने के बाद दोस्तों अब मैं आपको इस Video ka background colour को चेंज करके दिखाऊंगा। तो इसके लिए सिंपल से आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा लेयर का, तो आपको सिंपल से यहाँ पर इस लेयर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही लेयर के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपके सामने ऐसे बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा इफेक्ट का, तो आपको सिंपल से यहाँ पर इस इफेक्ट के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही इफेक्ट के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर ऊपर में एक डिब्बा जैसा आइकन दिख रहा होगा, तो आपको सिंपल यहाँ पर इस डिब्बा जैसे आइकन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही डिब्बा जैसे आइकन में क्लिक कर लेते हैं, आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा कलर का, तो आपको सिंपल यहाँ पर इस कलर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही कलर के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपके सामने ऐसे बहुत सारे इफेक्ट आ जाएंगे। तो आपको यहाँ पर एक इफेक्ट दिख रहा होगा कलर चेंजर का, तो आपको सिंपल यहाँ पर इस कलर चेंजर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है।
तो आप जैसे ही क्लिक कर लेते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको यहाँ पर इस कलर चेंजर इफेक्ट को डाउनलोड कर लेना है। तो मैंने इस कलर चेंजर इफेक्ट को पहले से डाउनलोड कर लिया है। तो चलिए मैं इसे बैक कर देता हूँ। बैक करने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपल सा यहाँ पर फिर से लेयर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर इफेक्ट के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप जो कलर चेंजर इफेक्ट को डाउनलोड कर रहेंगे सिंपल सा आपको यहाँ पर इस इफेक्ट में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको इस इफेक्ट को कुछ इस तरीके से अपना Video के सभी भाग में कुछ इस तरीके से बड़ा करके लगा देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर इसे राइट कर देना है। राइट करने के बाद अब आपको फिर से यहाँ पर इस कलर चेंजर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको इस कलर चेंजर इफेक्ट को कुछ इस तरीके से खींच के ले जाना है अपने Video के लास्ट पार्ट तक। तो चलिए मैं इसे कुछ इस तरीके से खींच के अपने Video के लास्ट पार्ट तक ले जाता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेटिंग्स का, तो आपको सिंपल यहाँ पर इस सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। तो आप जैसे ही सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पर कलर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसे बहुत सारे कलर आ जाएंगे। तो आप यहाँ पर आपके Video के background colour में जो भी कलर है आपको यहाँ पर उस कलर को सेलेक्ट कर लेना है। तो मेरे Video के background colour में ग्रीन कलर है, तो चलिए मैं सिंपल से यहाँ पर ग्रीन कलर को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद सिंपल से आपको यहाँ पर राइट के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपके सामने ऐसे बहुत सारे ऑप्शन दिख रहा होगा। तो आपको यहाँ पर फर्स्ट वाले ऑप्शन में क्लिक कर लेना है, कलर ऑफसेट के ऑप्शन में, और कुछ इस तरीके से इसका कलर ऑफसेट को कम या ज़्यादा करके एडजस्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इसका कलर ऑफसेट को कुछ इस तरीके से पचहत्तर परसेंट कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर नीचे की तरफ थोड़ा सा स्वाइप अप करना है। स्वाइप अप करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा हुई का, तो आपको यहाँ पर हुई के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका हुई को कुछ इस तरीके से कम या ज़्यादा करके एडजस्ट कर लेना है। तो आप यहाँ पर हुई के ऑप्शन में जैसे ही क्लिक करेंगे आपका Video ka background colour change होना शुरू हो जाएगा। तो चलिए मैं इसका हुई को कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लेता हूँ।
तो चलिए मैं इसे 105% कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा सिचुएशन का, तो आप यहाँ पर इस सिचुएशन के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका सिचुएशन को भी कुछ इस तरीके से कम या ज़्यादा करके एडजस्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इसका सिचुएशन को 22% कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर नीचे की तरफ स्वैप अप करना है। स्वैप अप करने के बाद आप यहाँ पर सबसे नीचे में एक ऑप्शन मिल जाएगा टेम्परेचर का, तो आपको सिंपल यहाँ पर इस टेम्परेचर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका टेम्परेचर को भी कुछ इस तरीके से कम या ज़्यादा करके एडजस्ट कर लेना है। तो चलिए मैं इसका टेम्परेचर को कुछ इस तरीके से 18% कर देता हूँ। 18% करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा Video ka background colour change हो चुका है। अब आपको इसे राइट कर देना है। क्लिक करने के बाद अब अगर आप अपने Video के बैकग्राउंड में अगर मल्टीपल कलर ऐड करना चाहते हैं तो आपको सिंपल यहाँ पर इस कलर चेंजर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा कैंची जैसे का, तो आपको सिंपल से यहाँ पर इस कैंची जैसे आइकन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इस कलर चेंजर इफेक्ट को कुछ इस तरीके से बीच से कट कर देना है। तो चलिए मैं इसे कुछ इस तरीके से बीच से 1 2 3 कट कर देता हूँ। कट करने के बाद दोस्तों अब आपको सिंपल सा इसे राइट कर देना है। राइट करने के बाद अब आपको सिंपल सा यहाँ पर इस कटे हुए कलर चेंजर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको फिर से यहाँ पर सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर हुई के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका हुई को कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। तो आप यहाँ पर हुई को एडजस्ट करेंगे तो आपका Video ka background colour दूसरा कलर में चेंज हो जाएगा। तो चलिए मैं इसे कुछ इस तरीके से 180% कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर इसे राइट कर देना है। राइट करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ पर दूसरा कटे हुए कलर चेंजर के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ पर सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको इसका हुई को कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं जैसे ही इसका हुई को कम या ज़्यादा करके एडजस्ट कर रहा हूँ तो यहाँ पर मेरे Video ka background colour मल्टीपल में चेंज हो रहा है। अब आप यहाँ पर नीचे की तरफ स्वैप अप करके यहाँ पर सैचुरेशन के ऑप्शन में भी क्लिक करके कुछ इस तरीके से इसका सैचुरेशन को भी कुछ इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। और आप यहाँ पर नीचे में टेम्परेचर के ऑप्शन में भी क्लिक करके कुछ इस तरीके से इसका टेम्परेचर को भी कुछ इस तरीके से कम या ज़्यादा करके एडजस्ट कर सकते हैं। तो आपका Video ka background colour मल्टीपल में चेंज हो जाएगा।
अब दोस्तों, अब आपको सिंपल से यहाँ पर राइट के ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद अब आपको अपना Video को प्ले करके देखना है। तो चलिए मैं यहाँ पर इस Video को प्ले करके देखता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर इस Video ka background colour जो है मल्टीपल में चेंज हो रहा है। तो आप भी कुछ इस तरीके से अपना Video ka background colour को बहुत ही अच्छी तरीके से चेंज कर सकते हैं। पर मैं यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो थोड़ा सा अच्छा चेंज नहीं हो रहा है। आप इससे भी अपना Video ka background colour को बहुत ही अच्छी तरीके से चेंज कर सकते हैं। अब जब आपका Video ka background colour change हो जाएगा तो आपको यहाँ पर ऊपर में एक ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको इसमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर आ जाएगा। तो आपको सिंपल यहाँ पर सेव एज Video के ऑप्शन में क्लिक करके आपको इस Video को अपने गैलरी में सेव कर लेना है। तो आप जैसे ही सेव एज Video के ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं, आपका ये Video आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी अपना Video ka background colour को चेंज कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। तो thank you दोस्तों, मिलते हैं किसी ऐसे ही नॉलेजेबल Video के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, खुश रहिए और इन्जॉय करते रहिए।